हाय हेलो बच्चों, मैं हूं हेमंत शर्मा, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में बच्चों। तो बच्चों देखेंगे आज की इस वीडियो में, ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए क्या लाए हैं, Bsc पार्ट nd year का, ठीक है, Physics का पेपर लेके आए हैं बच्चों, Physics का Paper लेके आए हैं, ठीक है। तो Physics के Paper में हम आपके लिए बता दें पूरा के पूरा ऑब्जेक्टिव पेपर है, ठीक है, वेरी Important Question है, वेरी Important Question रहने वाले हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मजेदार वीडियो रहने वाली है, वेरी वेरी Important Question लाए हैं, ठीक है। तो बेटा आपके लिए इसमें बता दें, इसमें जो है हम सभी यूनिट अलग अलग करवाने वाले हैं, ठीक है, प्रत्येक यूनिट हम अलग अलग करवाने वाले हैं बच्चों। तो इसमें देखेंगे यूनिट, ठीक है, तो यूनिट फर्स्ट है हमारी, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, ठीक है। तो सभी यूनिट हैं, तो उनमें क्या है, हम एक एक यूनिट एक वीडियो में करवाने वाले हैं बच्चों। लंबी यूनिट होने के कारण एक वीडियो में एक यूनिट करवाएंगे, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं बच्चों, तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारे आने वाले वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। और देखेंगे बच्चों साथ साथ में वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा, शेयर भी करते रहिएगा, ठीक है, और शेयर करते रहिएगा जल्दी जल्दी से, और लास्ट तक देखिएगा पूरी वीडियो को। बच्चों इसकी पीडीएफ जो है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो देखेंगे आगे बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ, पहली यूनिट की तरफ बढ़ते हैं। पहला यूनिट क्या है हमारा, पहला यूनिट दिया है, पहला क्वेश्चन दिया है, यंग के प्रयोग में लिस्टों के बीच की दूरी आधा करने पर तथा लिस्ट व पर्दे के बीच की दूरी दोगुनी करने पर फ्रिंज चौड़ाई, तो फ्रिंज चौड़ाई कैसी रहती है, तो देखेंगे ऑप्शन नंबर द हमारा रहेगा राइट आंसर है, चार गुनी हो जाएगी। तो इसकी जो है फ्रिंज की चौड़ाई कैसी हो जाएगी, चार गुनी हो जाएगी इसकी, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला हमारा आपकी स्क्रीन पे, तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है व्यक्तिकरण, व्यक्तिकरण पैटर्न में ऊर्जा, व्यक्तिकरण पैटर्न में ऊर्जा, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला बच्चों। तो इसका राइट आंसर बच्चों कौन सा रहेगा, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द, ठीक है, संरक्षित रहती है तथा केवल उसका पुनः वितरण ही होता है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, दो कला संबद्ध स्रोत होते हैं, दो कला संबद्ध स्रोत होते हैं, तो इसमें राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, इसका राइट आंसर क्या रहेगा, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द, ठीक है, नियत कलांतर होके, ठीक है, नियत कलांतर के होते हैं, ये राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, दो तरंगे जिनकी तीव्रताएं नौ अनुपात एक है, व्यक्तिकरण फ्रिंजें बनाती हैं, इनकी महत्तम तथा न्यूनतम तीव्रताओं की निष्पत्ति है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, तो ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहेगा, फोर अनुपात वन, फोर अनुपात वन इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला next question, twi green, twi green व्यक्तिकरण मापी संशोधित रूप है, तो इसका कौन सा रूप है जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, तो राइट आंसर देखेंगे बच्चों कौन सा रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, माइकेलसन व्यक्तिकरण मापी का, ठीक है, किसका है, माई से माइकेलसन व्यक्तिकरण मापी का है, ठीक है, ये रूप है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, लैम्डा, ठीक है, लैम्डा तरंग दैर्ध्य अल्फा, लैम्डा तरंग दैर्ध्य वाली दो एक वर्णीय प्रकाश तरंगों के बीच संपोषी व्यक्तिकरण होने के लिए पथांतर होना चाहिए, तो राइट आंसर इसमें कौन सा रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, एन लैम्डा, एन लैम्डा इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, फानाकार फिल्म से प्राप्त फ्रिंजों की प्रकृति होती है। जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों। वेरी वेरी Important Question है, लास्ट तक देखिएगा पूरी वीडियो को, मजेदार रहने वाली वीडियो। तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला बच्चों, तो देखेंगे राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा ऋजु रेखीय, ऋजु रेखीय इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तिकरण के एक प्रयोग में छिद्र का यानी कि स्लिट, ठीक है, स्लिट स्लिट तथा पर्दे के बीच की दूरी को दोगुना कर देने से फ्रिंज की मोटाई हो जाएगी। फ्रिंज की मोटाई कैसी हो जाएगी बच्चों, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर का आंसर रहेगा इसका। राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन नंबर बा यानी कि दोगुना हो जाएगी, ठीक है। कैसी हो जाएगी फ्रिंज की मोटाई, कैसी हो जाएगी, दोगुनी हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी बिंदु पर दो तरंगे y1 equal to y one equal to A one sine omega t तथा y two equal to A A two sine sine bracket में फाइव टी प्लस फाइव, ठीक है, मध्य अध्यारोपित होती है तो उस बिंदु पर अदीप्त फ्रिंज बनेगी। यदि वह कैसी हो, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका कौन सा रहेगा, कौन सा ऑप्शन राइट रहने वाला है इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, phi equal to R, phi equal to R इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, फाइव इक्वल टू आर इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, point zero two five centimetre दूरी पर रखी दो स्लिटों को तरंग दैर्ध्य पांच हजार एंगस्ट्रॉम के प्रकाश द्वारा प्रदीप्त किया जाता है। स्लिटों स्लिटों से एक मीटर दूरी पर रखे पर्दे पर व्यक्तिकरण फ्रिंजें दिखाई देती हैं, फ्रिंज की चौड़ाई होगी। तो फ्रिंज की चौड़ाई कितनी होगी जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों। इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, तो इसका राइट आंसर जो रहेगा ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो टू सेंटीमीटर ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तिकरण प्रयोग में क्रमागत उच्चिष्ट व निम्निष्ठ के मध्य की दूरी है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा जल्दी से। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर वा रहेगा, ठीक है, lambda D upon two D, lambda D upon two D इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, दो कला संबद्ध स्रोतों की तीव्रता की निष्पत्ति इक्यावन अनुपात वन है तथा महत्तम महत्तम व न्यूनतम तीव्रता की निष्पत्ति है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, राइट आंसर इसमें बच्चों कौन सा रहेगा, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों को क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहने वाला है, पच्चीस अनुपात सोलह, ट्वेंटी फाइव अनुपात सिक्सटीन, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, व्यक्तिकरण करने वाली दो तरंगों के दो तरंगों में कालांतर होना चाहिए, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है।
तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वह क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बा, समय के साथ नियत, समय के साथ नियत, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, फिल्म द्वारा परावर्तित प्रकाश में विनाशी व्यक्तिकरण का प्रतिबंध है, विनाशी व्यक्तिकरण का प्रतिबंध है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से राइट आंसर सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर वाह, ठीक है, two mu T cos R equal to N lambda, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर वाह हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, बेज रूपी फिल्म में प्राप्त फ्रिंजों की आकृति होती है, प्राप्त फ्रिंजों की आकृति होती है तो कितनी होती है, राइट आंसर बताएंगे बच्चों, सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो राइट आंसर देखेंगे बच्चों, राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, सरल रेखीय, ठीक है, सरल रेखीय फ्रिंज होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, न्यूटन वलय प्रयोग में दीप्त वलयों की, दीप्त वलयों का व्यास निम्न अनुक्रमानुपाती होता है, तो राइट आंसर कौन सा होगा इसमें से, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, विषम प्राकृतिक संख्याओं के वर्गमूल, ठीक है, विषम प्राकृतिक संख्याओं के वर्गमूल इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश के दो स्रोतों को कला संबंध, कला संबद्ध कहाँ होता है यदि उनके दोनों, यदि उनके द्वारा उत्पादित तरंगों की, उत्पादित तरंगों की क्या होना चाहिए, राइट आंसर बताएंगे क्या ऑप्शन रहेगा इसका, उत्पाद तरंगों की ऑप्शन नंबर सा रहेगा, तरंगों की तरंग दैर्ध्य समान हो तथा कलांतर नियत हो, ये ऑप्शन राइट राइट रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है व्यक्तिकरण संभव है, व्यक्तिकरण संभव है तो किसमें संभव है, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे बच्चों, राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका, व्यक्तिकरण संभव है किसमें, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर सा यानी कि अनुप्रस्थ व अनुदैर्ध्य तरंग दोनों तरंगों में, ठीक है, अनुप्रस्थ व अनुदैर्ध्य दोनों तरंगों में, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूटन वलय प्रयोग में वलयाकार फ्रिंज प्राप्त होती हैं, न्यूटन वलय प्रयोग में वलयाकार फ्रिंजें प्राप्त होती हैं, तो राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसका, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों को क्या रहेगा, तो राइट आंसर जो रहेगा उसका क्या रहेगा बच्चों, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, आयाम विभाजन द्वारा, आयाम विभाजन द्वारा ये राइट आंसर रहेगा इसका, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूटन वलय प्रयोग में परावर्तित प्रकाश में वलय का केंद्र होता है, वलय का केंद्र होता है कौन सा होता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बारह रहेगा अदीप्त, अदीप्त इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, अदीप्त इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कांच की प्लेट तथा समोत्तल लेंस के बीच वायु के स्थान पर द्रव रखने पर एनबी अदीप्त वलय का व्यास 0.30 सेंटीमीटर से 0.25 सेंटीमीटर हो जाता है। प्रयुक्त प्रयुक्त द्रव्य का अपवर्तनांक होगा। तो अपवर्तनांक इसका क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे सभी बच्चे, राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे राइट आंसर जो होगा वो इसका क्या होगा, option number are one point four four, one point four four इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूटन वलय के प्रयोग में लेंस के नीचे समतल प्लेट के स्थान पर समतल दर्पण रखा जाए तो प्राप्त होगी, तो क्या प्राप्त होंगी? राइट आंसर बताएंगे सभी बच्चे, राइट आंसर बताएंगे क्या ऑप्शन रहने वाला है इसका। तो देखेंगे राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर द इसका राइट होगा, समान तीव्रता, समान तीव्रता इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, माइकेलसन व्यक्तिकरण, माइकेलसन व्यतिकरण मापी का अल्पतमांक है, अल्पतमांक है, तो कौन सा है अल्पतमांक, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। Ten to power minus seven centimetre, ten to power minus seven centimetre इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, माइकेलसन व्यक्तिकरण मापी में एम वन दर्पण को zero point zero zero three centimetre दूरी से चलाने पर हंड्रेड फ्रिंजें स्थापित होती हैं, विस्थापित होती हैं, तो प्रयुक्त कलाश के प्रयुक्त प्रकाश का रंग होता होगा, ठीक है। तो प्रयुक्त प्रकाश का रंग कैसा होगा जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर द, पीला होता है। कैसा होता है? पीला होता है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, विस्तारित श्वेत प्रकाश स्रोत से प्रदीप्त पतली तेल की फिल्म से तेल की फिल्म से परावर्तित प्रकाश चमकदार रंगों में दिखाई देने के कारण है, दिखाई देने का कारण है, तो कौन सा है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहने वाला बच्चों, ऑप्शन नंबर द, ठीक है। ऑप्शन नंबर द यानी कि व्यतिकरण इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, पतली फिल्म में रंग निम्न का परिणाम है, पतली फिल्म में रंग निम्न का परिणाम है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा, इसमें राइट आंसर कौन सा होगा बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, ऑप्शन नंबर ब, ठीक है, प्रकाश का व्यतिकरण, प्रकाश का व्यतिकरण इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ब, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है, माइकेलसन, माइकेलसन व्यक्तिकरण मापी, व्यक्ति व्यतिकरण मापी में किसी एक दर्पण को एक्स दूरी विस्थापित करने पर एन फ्रिंजें विस्थापित होती हैं, तो प्रयुक्त प्रकाश की तरंगदैर्ध्य है, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा बच्चों वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहने वाला है, lambda equal to two x upon n, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समान मोटाई ten to power minus ten metre की साबुन के घोल की फिल्म पर श्वेत प्रकाश गिरता है, परावर्तित भाग में वह दिखाई देगी, परावर्तित भाग में वह दिखाई देगी, कैसे रंग की दिखाई देगी, राइट आंसर कौन सा होगा इसका? तो राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा होगा, ठीक है, काली दिखाई देगी। कैसी दिखाई देगी, काले रंग की दिखाई देगी, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश के व्यक्तिकरण व्यतिकरण के कारण पानी की सतह पर तैरती तेल की परत रंगीन दिखाई देती है, इस प्रभाव को देखने के लिए तेल की परत की मोटाई लगभग होनी चाहिए। तो राइट आंसर क्या होगा इसका, तो राइट आंसर क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहने वाला है।
दस हजार एंगस्ट्रॉम, दस हजार एंगस्ट्रॉम इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बार, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, फेब्री फेब्री पेरो व्यतिकरण मापी, व्यतिकरण मापी में फ्रिंजों की तीक्ष्णता गुणांक एफ का व्यंजक है, एफ का व्यंजक है, तो कौन सा है एफ का व्यंजक, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका बच्चों? बच्चों इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट रहने वाला है, F equal to four R upon bracket में वन माइनस आर का होल ट्वाइस, ठीक है। ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, फेब्री पेरो व्यतिकरण मापी में अर्ध फ्रिंज की चौड़ाई का मान है, अर्ध फ्रिंज की चौड़ाई का मान है, तो कौन सा है राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, ऑप्शन नंबर बा इसका राइट रहेगा, ठीक है। One minus R upon under root R, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, फेब्री पेरो व्यतिकरण मापी में फ्रिंजों की तीव्रता, फ्रिंजों की तीक्ष्णता, ठीक है, फ्रिंजों की तीक्ष्णता कैसी जल्दी से बताएंगे, राइट राइट आंसर बताएंगे कौन सा रहने वाला है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर आ होगा, परावर्तन गुणांक बढ़ाने पर बढ़ती है, ठीक है, परावर्तन गुणांक बढ़ाने पर बढ़ती है इसकी तीक्ष्णता, ठीक है, राइट आंसर रहेगा ये। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे वीडियो को, ठीक है। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों, वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है, बड़ी मजेदार वीडियो रहने वाली है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखेंगे क्वेश्चन क्या दिया है, फेब्री पेरो व्यतिकरण मापी में फ्रिंजों की अर्ध चौड़ाई होती है, ठीक है। तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे। तो ऑप्शन नंबर वह हमारा राइट रहेगा, टू ब्रैकेट में one minus R upon under root R, ठीक है, अपॉन अंडर रूट और आर, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बारह, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, फेब्री पेरो फ्रिंजे होती हैं, फेब्री पेरो फ्रिंजे होती हैं, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या होगा बच्चों, इसका राइट आंसर बच्चों क्या होगा, तो इसका जो राइट आंसर होगा बच्चों वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, समान झुकाव का, समान झुकाव की समकेंद्रिक वृत्ताकार फ्रिंजें होती हैं, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, दो तरंगों की तीव्रता की निष्पत्ति चार अनुपात एक है, उनके आयामों की निष्पत्ति होगी, तो उनके आयाम की निष्पत्ति क्या होगी जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका आयाम की निष्पत्ति क्या होगी, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, दो अनुपात एक, दो अनुपात एक हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, विनाशी व्यतिकरण केवल तभी होता है जब कलांतर हो, यानी कि विनाशी व्यतिकरण केवल तभी होता है जब कलांतर हो, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, तो देखेंगे इसका राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट रहेगा 180 डिग्री, 180 डिग्री इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, माइकेलसन व्यतिकरण मापी में फ्रिंजें बनती हैं, माइकेलसन व्यतिकरण मापी में फ्रिंजें बनती हैं, तो इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, बच्चों इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे, राइट आंसर कौन सा जवाब देंगे सभी। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, सरल रेखीय तथा स्थानीकृत, सरल रेखीय तथा स्थानीकृत, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, रैले रैले रिफ्रेक्टोमीटर, रैले रिफ्रेक्टोमीटर का प्रयोग किया जाता है। जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। निष्क्रिय गैसों का अपवर्तनांक मापने में, निष्क्रिय गैसों का अपवर्तनांक मापने में ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है माइकेलसन व्यतिकरण मापी में प्रतिकारी प्लेट का कार्य है, प्रतिकारी प्लेट का कार्य है, तो कौन सा राइट आंसर रहेगा, कौन सा राइट आंसर रहेगा बच्चों, इसको जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे, राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ रहेगा, व्यतिकारी तरंग का कालांतर आ पाई उत्पन्न है करना, ठीक है, पाई उत्पन्न करना, यानी कि व्यतिकरण मापी, व्यतिकरण सॉरी व्यतिकारी तरंग में कालांतर पाई उत्पन्न करना, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फेब्री पेरो व्यतिकरण मापी में प्लेटों की परावर्त परावर्तकता आर को आर बढ़ाने पर विभेदन क्षमता है, विभेदन विभेदन क्षमता क्या होती है जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, तो जल्दी से देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों पे क्या रहने वाला है हमारा, हमारा जो राइट आंसर रहेगा वह रहेगा ऑप्शन नंबर आठ, ठीक है। क्या होता है विभेदन क्षमता क्या होता है, बढ़ती है, हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आठ। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है एक पतली साबुन की film U equal to one point three three sodium Prakash lambda equal to five यानी कि पांच हजार आठ सौ तिरानवे एंगस्ट्रॉम में अभिलंब परावर्तन द्वारा काली दिखाई देती है, ठीक है, काली दिखाई देती है। फिल्म की न्यूनतम मोटाई का परिकलन कीजिए, ठीक है, तो फिल्म की मोटाई का परिकलन देखेंगे तो राइट आंसर कौन सा होगा इसमें से, राइट आंसर कौन सा होगा बच्चों, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा दो हजार दो सौ चौदह एंगस्ट्रॉम, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुल पुंज व्यतिकरण व्यतिकरण मिति में अस्सी प्रतिशत परावर्तन के लिए फ्रिंजों की दृश्यता का परिकलन कीजिए, तो राइट आंसर इसका कौन सा रहेगा, इसका राइट आंसर बच्चों कौन सा रहने वाला है, तो इसका राइट आंसर जो देखेंगे वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ब हमारा राइट रहेगा zero point nine seven six, ये हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बच्चों, इस क्वेश्चन इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, माइकेलसन व्यतिकरण मापी में केंद्रीय फ्रिंज का क्रम एन बराबर होता है, एन बराबर कितना होता है जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, तो इसका राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द, ठीक है, ऑप्शन नंबर द हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों। तो बच्चों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो बच्चों, अच्छी लगी हो तो कृपया करके लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं बच्चों तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारे आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों।
और बच्चों इसकी पीडीएफ जो है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, ठीक है बच्चों, पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। और बच्चों हम जल्द ही अपना एक ऐप लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है, अपना एक ऐप लॉन्च करने वाले हैं, उसका जो है लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां से आप और पीडीएफ से और जो है Play Store से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और उस ऐप में जो है सारे के सारे पीडीएफ मिलेंगी, सब सब्जेक्ट ऑल सब्जेक्ट जिस चीज़ की देखना है उसको देख सकते हैं, ऐप को डाउनलोड करके देख सकते हैं, ठीक है। तो जल्द ही हम लॉन्च करने वाले हैं वो ऐप। तो जय हिंद बच्चों, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।